अब रुक करते हैं दूसरी खबर की ओर, जहां आपको बता दें कि केरल से BJP के लिए एक बुरी खबर सामने आई है। राज्य के BJP प्रमुख के सुरेंद्र के खिलाफ रिश्वतखोरी के आरोप में मामला दर्ज कर लिया गया है। राज्य में इसी साल 6 अप्रैल को विधानसभा के चुनाव हुए थे। सुरेंद्र के खिलाफ चुनाव में आदिवासी नेता और जनप्रतिनिधियों, राष्ट्रीय राष्ट्रीय पार्टी जेआरपी अध्यक्ष सी के जनू को राजग उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ने के लिए रिश्वत देने का आरोप लगाया है। BJP प्रमुख के सुरेंद्र को उनके खिलाफ 17 जून को यह मामला दर्ज किया गया था और यहां एक अदालत ने पुलिस को रिश्वतखोरी के आरोप पर सुरेंद्रन के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने का निर्देश दिया है। साथ ही आपको बता दें कि इस मामले पर पुलिस ने कहा कि प्राथमिकी भारतीय दंड संहिता के तहत दर्ज की गई है। और आपको बता दें कि हाल ही में सुरेंद्रन और जेआरपी नेता पी अजिकोड के बीच जून को राशि का भुगतान करने को लेकर कथित बातचीत का ऑडियो सोशल मीडिया पर वायरल भी हो गया था। सुरेंद्रन और उनकी पार्टी ने आरोपों से इनकार किया, जबकि अदालत प्रथम दृष्टि टेप की सहायता को लेकर आश्वस्त हो गई है। इससे पहले 7 जून को सुरेंद्रन के खिलाफ के सुंदर और सुंदर को मंजेश्वर सीट से नामांकन वापस लेने के लिए धमकाने और रिश्वत देने के आरोप के मामले भी दर्ज किए जा चुके हैं। और देश में कोरोना की दूसरी लहर की बेकाबू रफ्तार पर लगाम लग गया है। ऐसे में तिहत्तर दिनों बाद कोरोना के एक्टिव मामले 8 लाख से कम दर्ज किए गए और इसी बीच अट्ठावन दिन बाद भी मौत का जो आंकड़ा है अब वो 2000 से कम हो गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में बासठ हजार चार सौ अस्सी नए कोरोना मामले सामने आए हैं और एक हजार पांच सौ सतासी संक्रमितों की जान चली गई। बीते दिनों अठासी हजार नौ सौ सतहत्तर लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं। बता दें कि देश में लगातार छत्तीसवें दिन कोरोना वायरस के नए मामलों से ज्यादा रिकवरी हुई है। 17 जून तक देश भर में 26 करोड़ नवासी लाख कोरोना वैक्सीन के डोज भी लोगों को लगाए जा चुके हैं। तो वहीं बीते दिन बत्तीस लाख उनसठ हजार टीके लगाए गए हैं और वहीं अब तक करीब अड़तीस करोड़ इकहत्तर लाख कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। साथ ही आपको बता दें कि बीते दिनों करीब 19 लाख कोरोना सैंपल टेस्ट भी किए गए, जिसका पॉजिटिविटी रेट 4% से ज्यादा है। और भारत समेत दुनिया के कई बड़े देश इस वक्त कोरोना वायरस महामारी का सामना कर रहे हैं। भारत में कोरोना की पहली लहर ने बुजुर्गों पर तो दूसरी लहर ने युवाओं पर सबसे ज्यादा कहर बरपाया है। अब संभावना है कि कोरोना की तीसरी लहर बच्चों को अपनी चपेट में लेगी। तीसरी लहर की संभावना के मद्देनजर कई राज्यों ने तैयारियां भी शुरू कर दी हैं।
तो वहीं आपको बता दें कि 2 से 18 साल तक की उम्र के लोगों के लिए तीसरे चरण का परीक्षण शुरू करने के लिए drug controller general of India की मंजूरी मिल चुकी है। फिलहाल बच्चों के लिए भारत बायोटेक वैक्सीन का ट्रायल चल रहा है। इतना ही नहीं, भारत बायोटेक नाक से देने वाली वैक्सीन बी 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 वन का भी परीक्षण कर रही है। ऐसे में ये वैक्सीन वन शॉट होगी, इसे गेम चेंजर माना जा रहा है। बता दें चलें कि परीक्षण के दौरान ये वैक्सीन बहुत सुविधाजनक मानी गई है। तो वहीं भारत में बच्चों के लिए नोवैक्स या कोवावैक्स भी क्लिनिकल परीक्षण के दौर से गुजर रही है। इसी के साथ ही इस वैक्सीन को नोवैक्स पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के साथ मिलकर विकसित किया जाएगा। और इसी बीच गृह मंत्रालय ने साइबर फ्रॉड से जुड़ी शिकायतों के निपटारे के लिए एक केंद्रीयकृत हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। ये हेल्पलाइन नंबर एक पांच पांच दो छह शून्य है। इस नंबर पर किसी भी तरह के इंटरनेट बैंकिंग समेत ऑनलाइन फाइनेंस से संबंधित धोखाधड़ी की शिकायतें की जा सकेंगी। इस हेल्पलाइन नंबर का संचालन संबंधित राज्य की पुलिस द्वारा किया जाता है। शिकायत के बाद संबंधित एजेंसियां उस पैसे को ढूंढकर वापस कराने का काम करेंगी। गृह मंत्रालय ने इस हेल्पलाइन की कार्यप्रणाली की जानकारी देते हुए कहा कि ये एक केंद्रीकृत प्रणाली है जिसके तहत ठगी से संबंधित सभी एजेंसियों को एक साथ जोड़ा जाता है। ठगी की शिकायत मिलने के तत्काल बाद शिकायत नंबर के साथ विस्तृत जानकारी उस बैंक या ई वॉलेट के पास भेज दी जाती है जिस बैंक में ठगी का पैसा गया होता है। बैंक के सिस्टम में ये जानकारी फ्लैश करने लगती है और अगर पैसे संबंधित बैंक या वॉलेट के पास है तो वो उसे तत्काल फ्रीज कर देगा और अगर पैसा किसी और बैंक या वॉलेट में चला गया है तो वो उसे संबंधित बैंक या वॉलेट को भेज दिया जाएगा। इसी के साथ ही फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे Aaryaa News.